Hello everyone, welcome back to Himachal success book. आज हम डिस्कस करेंगे 1 से 7 जून 2024 के Himachal Pradesh के Current Affairs. और ये जो Current Affairs रहेंगे हमारे पास ये बाइलिंगुअल रहेंगे, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहेंगे। इसके अलावा जो पीडीएफ है वो मिलेगी आपको टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम पे सर्च कीजिए HIMACHAL SUCCESS BOOK और वहाँ से आप इस सेशन की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं discussion. First question is Major Radhika Sen, who has received the 23 UN Military Gender Advocate of the Year Award, belongs to which district of Himachal Pradesh? Major Radhika Sen, जिन्हें 2023 UN Military Gender Advocate of the Year Award से सम्मानित किया गया है, Himachal Pradesh के किस जिले से संबंधित है? तो ये Himachal Pradesh के मंडी जिले की रहने वाली हैं। तो हाल ही में मेजर राधिका सेन, इन्हें संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस के द्वारा 2023 का UN Military Gender Advocate of the Year Award से सम्मानित किया गया है। और ये अवार्ड उन्हें इसलिए दिया गया क्योंकि एक कंट्री है जिसका नाम है कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य, कांगो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, वहाँ पे जाके इन्होंने महिलाओं के लिए काफ़ी कार्य किया। इसके अलावा जो मेजर राधिका सेन है ये मंडी जिले के सुंदरनगर की रहने वाली हैं। Next question is divisional commissioner of which district has flagged off Loktantra Utsav van for voter awareness campaign under the SVEEP programme. किस जिले के मंडलायुक्त ने स्वीप कार्यक्रम के तहत मतदाता जागरूकता अभियान के लिए लोकतंत्र उत्सव वैन को हरी झंडी दिखाई है? तो वैन जो है फ्लैग ऑफ की गई और जो कांगड़ा के डिविजनल कमिश्नर है उनके द्वारा ये वैन जो है फ्लैग ऑफ की गई। The Supreme Court of India has directed the government of Himachal Pradesh to release 137 cusecs of surplus water of which river to Hathnikund barrage. Bharat के सर्वोच्च न्यायालय ने Himachal Pradesh सरकार को किस नदी का एक सौ सैंतीस क्यूसेक अधिशेष पानी हथनीकुंड बैरेज में छोड़ने का निर्देश दिया है? तो निर्देश दिया गया है जो यमुना नदी का पानी है और लगभग एक सौ सैंतीस क्यूसेक्स का जो पानी है उसे छोड़ने का आदेश दिया गया है भारत के सुप्रीम कोर्ट के द्वारा Himachal Pradesh सरकार को। और ये पानी जो है हथनीकुंड बैरेज को छोड़ा जाएगा और ये हथनीकुंड बैरेज जो है ये हरियाणा में है और वहाँ से जो पानी है ये दिल्ली के लिए भेजा जाएगा। Who has won gold medal in World Athletics Continental Tour Taiwan? विश्व एथलेटिक्स कॉन्टिनेंटल टूर ताइवान में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो ये है अंकेश चौधरी और इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। तो अंकेश चौधरी जो कि Himachal Pradesh के कांगड़ा जिले के पथियार गांव के रहने वाले हैं, उन्होंने वर्ल्ड एथलेटिक्स कॉन्टिनेंटल टूर जो कि ताइवान में आयोजित किया गया वहाँ पर 800 मीटर दौड़ में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। इसके अलावा पिछले महीने में इन्होंने ओडिशा के भुवनेश्वर में जो सीनियर नेशनल फेडरेशन कप आयोजित किया गया था उसमें 800 मीटर में भी स्वर्ण पदक जीता था।
Mountaineer Rama Thakur who has conquered Mount Everest in May month belongs to which village of Himachal Pradesh? पर्वतारोही रामा ठाकुर जिन्होंने मई महीने में माउंट एवरेस्ट पर विजय प्राप्त की है, Himachal Pradesh के किस गांव से संबंधित है? तो Himachal Pradesh के कुल्लू के शुरू गांव की ये रहने वाली हैं। देखिए अभी न्यूज़ क्या है, अभी ये माउंट एवरेस्ट के पर चढ़ाई करने के बाद वापस आ गई हैं और अपने गृह नगर में इनका जोरदार स्वागत किया गया। तो हमें ध्यान ये रखना है कि कहाँ की रहने वाली हैं ये। ये हमारी Himachal Pradesh के कुल्लू ज़िले के शुरू गांव के में रहने वाली हैं और शुरू गांव जो है मनाली के नज़दीक है। और इसके अलावा इन्होंने पिछले महीने यानी कि 23 मई को माउंट एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ाई की थी, वहाँ पर ऊपर जाके पहुँची थी। इसके अलावा महिला सशक्तिकरण के लिए भी इन्होंने एक संदेश दिया था। माउंट एवरेस्ट पर पहुंचने के बाद सबसे पहले इन्होंने भारत का तिरंगा झंडा फहराया और उसके बाद बेटी बचाओ का भी इन्होंने झंडा जो है वहाँ पे लहराया था। इसके अलावा फरवरी 2023 में फरवरी 2023 में अफ्रीकी महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी जो है वो है माउंट किलिमंजारो, वहाँ पर चढ़ने वाली Himachal Pradesh की पहली महिला भी ये बनी थी। तो ये भी ध्यान रखिएगा कि फरवरी 2023 में अफ्रीकी महाद्वीप यानी कि जो अफ्रीका कॉन्टिनेंट है वहाँ की सबसे ऊंची चोटी है माउंट किलिमंजारो, वहाँ पर पहुँचने वाली हिमाचल की पहली महिला भी ये बनी थी। The rock sculpture of Lord Rama, Sita and Hanuman in a temple of which place are known as the Ajanta and Ellora of Chamba district? किस स्थान के मंदिर में भगवान राम, माता सीता और हनुमान की चट्टान की मूर्तियां चंबा जिले के अजंता और एलोरा के रूप में जानी जाती हैं? देखिए चंबा जिले में एक जगह है जिसका नाम है सरोथा और वहाँ पर भगवान राम, माता सीता और हनुमान जी की चट्टान पर बनी मूर्तियाँ हैं, उसे चंबा का अजंता और एलोरा के नाम से जाना जाता है। तो न्यूज़ में क्या है हमारे पास इसमें, देखिए जो मंदिर है, जिस मंदिर में ये चट्टान पर मूर्तियाँ हैं, और सबसे पहले हमें पता होना चाहिए ये चट्टान है कहाँ पे हमारे पास, जहाँ पे मंदिर बना है ये। तो चंबा ज़िले के पंजिला परगना के सरोथा में ये मंदिर है और वहाँ पर भगवान राम, माता सीता और हनुमान की चट्टान वाली मूर्तियाँ हैं और इन्हें चंबा ज़िले के अजंता और एलोरा के नाम से जाना जाता है। अब देखो यहाँ पे न्यूज़ की बात क्या है कि इसके नज़दीक एक पुल बनाया जा रहा है और स्थानीय जनता का मानना है कि जो पुल बनाया जा रहा है उससे मंदिर को खतरा होगा। इसके अलावा ये जो मंदिर है इसका निर्माण 16वीं शताब्दी में चंबा के राजा बलभद्र द्वारा करवाया गया था और ये जो मंदिर है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया यानी कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के अंतर्गत उनकी देखरेख में है। इसके अलावा हमारे पास एक एक्ट भी है जिसके बारे में हमें कुछ पता होना चाहिए। एक्ट का नाम क्या है? उसका नाम है ancient monuments and architectural sites and remains act. इस एक्ट के अंतर्गत जो इसका ट्वेंटी ए सेक्शन है उसमें लिखा गया है कि जो भी archaeological survey of under India के अंडर साइट होगी हमारे पास, उसके नज़दीक आसपास 100 मीटर में है कोई भी कंस्ट्रक्शन नहीं हो सकती। अगर कंस्ट्रक्शन करनी है तो 20 मीटर के बाद होगी, उसके लिए भी पहले अनुमति लेनी पड़ेगी।
During which phase Lok Sabha elections were contested in Himachal Pradesh on first June. एक जून को Himachal Pradesh में किस चरण के दौरान लोकसभा चुनाव लड़े गए हैं? देखिए, पूरे भारत में लोकसभा चुनाव हुए और कितने चरण थे इसके? सात फेजेस थे पूरे भारत में, और सातवें ही फेज में एक जून को Himachal Pradesh में भी लोकसभा के चुनाव हुए। तो ध्यान रखिएगा, सातवां फेज जो था उसमें ही Himachal Pradesh में लोकसभा के चुनाव हुए और पूरे भारत में जो दो हज़ार चौबीस के हमारे अभी जनरल इलेक्शन हुए लोकसभा के, उन उसके भी पूरे के पूरे सात ही चरण थे। इसके अलावा ये भी ध्यान रखिएगा, ये अठारहवीं लोकसभा के लिए चुनाव लड़े गए इस बार। How many candidates have participated in election of four Lok Sabha seats of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh की चार लोकसभा सीटों के चुनाव में कितने उम्मीदवारों ने भाग लिया था? इस बार जो है सैंतीस उम्मीदवार थे जिन्होंने Himachal Pradesh की चार लोकसभा की सीटों में चुनाव के लिए भाग लिया था। ये सभी को मिला के बात की गई है, ठीक है। जो चार लोकसभा सीटें हैं उसके लिए सैंतीस उम्मीदवारों ने भाग लिया। तो Himachal Pradesh में जो चार लोकसभा सीटें हैं, पहली सीट है मंडी, दूसरी कांगड़ा, तीसरी हमीरपुर, चौथी शिमला है हमारे पास। और इसके लिए कुल सैंतीस उम्मीदवारों ने चुनाव लड़ा, सैंतीस कैंडिडेट थे जिन्होंने इस, इस बार चुनाव लड़ा। और Himachal Pradesh में इस बार विधानसभा के उपचुनाव भी हुए और छः विधानसभा के उपचुनाव हुए, जिसमें कि धर्मशाला, गगरेट, कुटलेहर, सुजानपुर, बड़सर और लाहौल स्पीति, इसके उपचुनाव हुए। इसमें जो है पच्चीस उम्मीदवारों ने चुनाव लड़ा। इसके अलावा अगर वोटर्स की बात की जाए, लगभग सत्तावन लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ उनहत्तर मतदाता जो है जिनका लिस्ट में नाम आया, इसमें उनतीस हज़ार तेरह, उनतीस लाख तेरह हज़ार पचास जो है पुरुष मतदाता थे और सत्ताईस लाख अट्ठानवे हज़ार आठ सौ पचास जो है महिला मतदाता थी। इसके अलावा पैंतीस जो है थर्ड जेंडर के भी थे। यहाँ पे इस पूरी लिस्ट में सब कुछ लिखा गया है साथ में। और Himachal Pradesh में लगभग सात हज़ार नौ सौ बानवे मतदान केंद्र बनाए गए इस बार। इसके अलावा जो मतदान केंद्र बनाए गए थे, इन मतदान केंद्रों में तीन सौ उनहत्तर मतदान केंद्र ऐसे थे जो कि हमारे पास नाजुक थे, क्रिटिकल थे, और छः जो थे वो संवेदनशील थे, वल्नरेबल थे। और इनमें जो छः हमारे पास संवेदनशील यहाँ पे जो मतदान केंद्र थे वो छः के छः सोलन में ही थे। इसके अलावा Himachal Pradesh में दो सौ नवासी, टू सेवेंटी नाइन आदर्श मतदान केंद्र भी बनाए गए थे। और इसके अलावा चवालीस ऐसे मतदान बूथ बनाए गए थे जिनमें कि पर्यावरण संरक्षण का संदेश दिया गया और उन्हें हरित मतदान केंद्र भी घोषित किया गया था। तो इस पूरी लिस्ट को ध्यान रखिएगा। इसमें जो इम्पोर्टेंट हमारे लिए ये है, सबसे पहले कि सैंतीस उम्मीदवार थे लोकसभा चुनाव के लिए जिन्होंने पार्टिसिपेट किया। उसके बाद पच्चीस उम्मीदवार थे जिन्होंने कि छः विधानसभा उपचुनावों में हमारे लिए पार्टिसिपेट किया। उसके अलावा टोटल वोटर्स लिस्ट में कितने थे, वो थे सत्तावन लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ उनहत्तर, जिसमें कि पुरुष कितने थे उनतीस लाख तेरह हज़ार पचास, महिलाएं थी हमारे पास सत्ताईस लाख अट्ठानवे हज़ार आठ सौ पचास और तीसरे जेंडर के, थर्ड जेंडर के थे पैंतीस हमारे पास। ये इंपॉर्टेंट का ध्यान रखिएगा। और टोटल पोलिंग स्टेशन मतदान केंद्र बनाए गए थे वो थे सात हज़ार नौ सौ बानवे। इसके अलावा क्रिटिकल बूथ हमारे पास थे थ्री सिक्सटी नाइन, तीन सौ उनहत्तर, जो कि नाजुक बूथ थे, जिसमें कि छः हमारे पास वल्नरेबल बूथ थे, यानी कि वो संवेदनशील थे। और छः के छः कहाँ पे थे, सोलन डिस्ट्रिक्ट में ही थे ये।
How many women candidates contested the Lok Sabha elections this term from Himachal Pradesh? Himachal Pradesh में इस बार कितनी महिला उम्मीदवारों ने लोकसभा चुनाव लड़ा? तो तीन महिला उम्मीदवार थी जिन्होंने लोकसभा चुनाव लड़ा और तीन जो हैं पूरे के पूरे मिला के बात की जा रही है। जो हमारे पास चार लोकसभा की सीट्स थी उनमें बात की जा रही है यहाँ पे फिर ये, ठीक है। तो इसमें जो है तीन महिला उम्मीदवार थी जिन्होंने लोकसभा का चुनाव लड़ा, जिसमें कि मंडी से भाजपा की कंगना थी और दूसरी थी मंडी से ही निर्दलीय उम्मीदवार थी राखी गुप्ता और तीसरी कांगड़ा की सीट से बहुजन समाज पार्टी के लिए बसपा के लिए रेखा चौधरी, इन्होंने चुनाव लड़ा। तो तीन ही महिला उम्मीदवार थी लोकसभा चुनाव के लिए इस बार। In the Lok Sabha elections how many voters has opted for NOTA this time in Himachal Pradesh? Lok Sabha चुनाव में इस बार Himachal Pradesh में कितने मतदाताओं ने नोटा का विकल्प चुना है? नोटा यानी कि नन ऑफ द अबव। तो तेईस हज़ार एक सौ पच्चीस मतदाता ऐसे थे, लोग ऐसे थे जिन्होंने कि नोटा एन ओ टी ओ को प्रेस किया इस बार। तो इस बार जो लोकसभा चुनाव हुए Himachal Pradesh में उनमें तेईस हज़ार एक सौ पच्चीस मतदाता ऐसे थे जिन्होंने कि नोटा का विकल्प चुना, नन ऑफ द अबव इसका विकल्प चुना, यानी कि इन्हें कोई भी कैंडिडेट पसंद नहीं आया इस बार। इसके अलावा वर्ष 2019 के जब लोकसभा चुनाव हुए थे उसमें तैंतीस हज़ार आठ जो थे लोगों ने, उन्होंने नन ऑफ द अबव यानी कि नोटा का बटन प्रेस किया था। और इस बार जो हमारे पास चुनाव हुए उनमें से कांगड़ा में छः हज़ार तीन सौ बहत्तर, शिमला में पाँच हज़ार नौ सौ तीस, मंडी में पाँच हज़ार छः सौ पैंतालीस और हमीरपुर में पाँच हज़ार एक सौ अठहत्तर मतदाताओं ने नोटा को प्राथमिकता दी है। इसके अलावा एक और फैक्ट भी है जो हमें ध्यान रखना है कि जो हमारे लोकसभा के चुनाव हुए उसमें अगर देखा जाए कि सबसे बड़े मार्जिन से कौन जीता, तो कांगड़ा से बीजेपी के जो उम्मीदवार हैं राजीव भारद्वाज, उन्होंने कांग्रेस उम्मीदवार आनंद शर्मा को दो लाख इक्यावन हज़ार वोटों के अंतर से हराया और इस बार की हमारे पास Himachal Pradesh की सबसे ज़्यादा अंतर वाली ये जीत थी। Who has become only the fourth woman ever to be elected to the Lok Sabha from Himachal Pradesh? Himachal Pradesh से लोकसभा के लिए निर्वाचित होने वाली चौथी महिला कौन बन गई हैं? तो ये बनी है कंगना रनौत। कंगना रनौत ऐसी चौथी महिला बन गई हैं Himachal Pradesh से जिन्होंने लोकसभा का चुनाव जीता है Himachal Pradesh से। तो Himachal Pradesh की कंगना रनौत जो कि मंडी जिले की रहने वाली हैं, तो लोकसभा के लिए चुने जाने वाली Himachal Pradesh की चौथी महिला बन गई हैं। इसके अलावा ये पहली ऐसी महिला बनी है Himachal Pradesh की जिनका संबंध किसी भी पूर्व शाही परिवार से नहीं है। ये भी ध्यान रखिएगा, इनका संबंध किसी भी शाही परिवार से नहीं है। इसके अलावा राजकुमारी अमृत कौर जो कि हमारे भारत की पहली स्वास्थ्य मंत्री थी, वो पहली बार मंडी से लोकसभा के लिए उन्नीस सौ बावन में चुनी गई थी और वो पूर्व शाही परिवार से थी। उसके बाद चंद्रेश कुमारी, उन्होंने कांगड़ा सीट जीती थी लोकसभा के लिए वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में, 1984 में, और वो जोधपुर के शाही परिवार से थी।
और उसके बाद रामपुर के पूर्व शाही परिवार से ताल्लुक़ रखने वाली प्रतिभा सिंह, उन्होंने 2004, 2013 और 2021 के चुनावों में मंडी से लोकसभा की सीट जीती। और कंगना जो है अब चौथी ऐसी महिला बन गई हैं Himachal Pradesh से जो कि लोकसभा का इलेक्शन जीती हैं। और अगर बात की जाए कि मंडी से कौन सी महिला बनी है ये, तो मंडी से जीतने वाली तीसरी महिला बन गई है और Himachal Pradesh से जीतने वाली चौथी, क्योंकि कांगड़ा से एक सीट थी वो थी चंद्रेश कुमारी की। Who has become the second woman MLA from Lahaul Spiti district in the Himachal Pradesh Assembly? Himachal Pradesh विधानसभा में लाहौल स्पीति जिले से दूसरी महिला विधायक कौन बनी है? तो दूसरी बार ही ऐसा हुआ है कि महिला विधायक बनी है हमारे पास लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट से, और इनका नाम है अनुराधा राणा। और पहली कौन थी? पहली थी लता ठाकुर। इनका नाम भी ध्यान रखिएगा, पहली कौन थी? वो थी लता ठाकुर। इसके अलावा जो अनुराधा राणा है ये लाहौल स्पीति के लाहौल वैली के रांगचा विलेज की रहने वाली हैं। अगर हम लिस्ट देखें यहाँ पे जो विधानसभा उपचुनाव हुए, इसमें कांग्रेस ने चार सीटें जीती हैं और बीजेपी ने दो सीट जीती हैं। इसमें धर्मशाला से बीजेपी के सुधीर शर्मा जीते हैं, सुजानपुर से कांग्रेस के रणजीत राणा, बड़सर से बीजेपी के इंद्रदत्त लखनपाल, कुटलैहड़ से कांग्रेस के विवेक शर्मा, गगरेट से कांग्रेस के राकेश कालिया और लाहौल स्पीति से कांग्रेस की अनुराधा राणा ये जीते हैं। इसमें इसमें ध्यान रखिएगा चार कांग्रेस के हैं और दो बीजेपी के हैं। How many consecutive times has Anurag Thakur won from Hamirpur Lok Sabha seat? Anurag Thakur ने हमीरपुर लोकसभा सीट से लगातार कितनी बार जीत हासिल की है? लगातार पांचवीं बार जीत गए हैं हमीरपुर लोकसभा सीट से अनुराग ठाकुर। तो अगर बात की जाए Himachal Pradesh में लोकसभा इलेक्शन के रिजल्ट की, चारों की चारों सीटें जो हैं वो बीजेपी ने जीती हैं, जिसमें कि हमीरपुर से जीते हैं अनुराग ठाकुर, मंडी से कंगना रनौत जीती हैं और शिमला से जीते हैं सुरेश कश्यप और कांगड़ा से जीते हैं राजीव भारद्वाज। और इसमें ध्यान रखिएगा जो राजीव भारद्वाज हैं सबसे बड़े अंतर से जीते हैं, दो लाख इक्यानवे इक्यावन हज़ार आठ सौ पचानवे वोटों से ये जीते हैं और इन्होंने कांग्रेस के आनंद शर्मा को हराया है। World's highest polling station Tashigang is in which district of Himachal Pradesh? विश्व का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र तशीगंग Himachal Pradesh के किस जिले में है? तो Himachal Pradesh के लाहौल स्पीति जिले में है विश्व का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र जिसका नाम है तशीगंग। तशीगंग जो है विश्व का, दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र है और ये जो है लाहौल स्पीति जिले में स्थित है और लगभग पंद्रह हज़ार दो सौ छप्पन फीट यानी कि चार हज़ार छः सौ पचास मीटर की ऊंचाई पर यह स्थित है। और अगर जिले की तरफ देखा जाए तो लाहौल स्पीति जिले में स्थित है और अगर लोकसभा सीट देखा जाए तो मंडी लोकसभा सीट का ये हिस्सा है। इसके अलावा हिक्किम जो कि लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट की स्पीति घाटी में है, ये हमारे भारत का दूसरा सबसे ऊंचा मतदान केंद्र है।
Which is the remotest polling station in Himachal Pradesh? Himachal Pradesh का दूसरा सबसे दूरस्थ मतदान केंद्र कौन सा है? Himachal Pradesh का सबसे दूरस्थ मतदान केंद्र कौन सा है? ये पहले की बात की गई ना कि दूसरे की। तो Himachal Pradesh का सबसे रिमोटेस्ट यानी कि सबसे दूर मतदान केंद्र जो है वो है बड़ा बंगाल। ये सबसे दूर स्थित है। दूर का मतलब यहाँ पे ये है कि इसमें कनेक्टिविटी बहुत ही कम है, इसलिए इसको दूरस्थ यानी कि रिमोटेस्ट कहा गया है। तो बड़ा बंगाल जो है Himachal Pradesh का सबसे दूरस्थ गांव भी है और दूरस्थ मतदान केंद्र भी है। और इसके अलावा ये कांगड़ा का भी सबसे ऊंचा मतदान केंद्र है और कांगड़ा का सबसे दूरस्थ मतदान केंद्र भी है और लगभग ये 7,700 फीट की ऊंचाई पर ये स्थित है। इसके अलावा वर्ष 2007 में आज़ादी के लगभग 60 साल बाद पहली बार विधानसभा के चुनाव यहाँ पे करवाए गए थे, मतदान यहाँ पे करवाए गए थे। और 2007 से पहले जो है यहाँ के जितने भी लोग हैं उन्हें अपना मत देने के लिए, वोट डालने के लिए कांगड़ा जिले के बैजनाथ के नज़दीक एक जगह है जिसका नाम है बीर बिलिंग, ठीक है, बीर में इन्हें जाना पड़ता था। और बीर में जाने के लिए इनके पास दो साधन थे। पहला साधन तो इनके पास ये था कि 4654 मीटर की ऊंचाई पर जो स्थित है थमसर दर्रा, उसको क्रॉस करके आए। दूसरा बाया चंबा होके यहाँ पर पहुँचे और बाया चंबा होके इन्हें अगर आना था तो लगभग 300 किलोमीटर की दूरी इन्हें तय करने पड़ती थी। तो इतना इनको संघर्ष करना पड़ता था अपना वोट का उपयोग करने के लिए, मताधिकार का उपयोग करने के लिए। Which villages of Chamba district has boycotted the Lok Sabha elections? Chamba जिले के किन गांवों ने लोकसभा चुनाव का बहिष्कार किया है? चंबा जिले में दो गांव हैं जहां कर जहां के लोगों ने जो है लोकसभा चुनाव का बहिष्कार किया है। एक है माखन और दूसरा है चचूल। हमारे पास दो गांव हैं चंबा जिले के, माखन और चचूल। यहाँ के लोगों ने जो है लोकसभा चुनाव का बहिष्कार किया है। अगर बात की जाए रीज़न क्या रहा है इनका, तो लोगों का ये बोलना है कि जो हमारी बुनियादी सुविधाएं हैं जैसे कि सड़क हो गया, इंटरनेट हो गया, बिजली हो गई, पानी होगी, इसकी इन्हें फैसिलिटी चाहिए। और इसीलिए जो चंबा जिले के चुराह उपमंडल के माखन और चचूल गांव के लोग हैं उन्होंने लोकसभा चुनाव का बहिष्कार किया। इन्होंने अपना वोट ही नहीं दिया, इन्होंने उसका बहिष्कार ही कर दिया। देखिए, वोटिंग इंसान क्यों करता है? क्योंकि उन्हें बेसिक फैसिलिटी दी जाए। अगर उन्हें बेसिक फैसिलिटी ही नहीं मिल रही है तो वोट क्यों करें फिर? ये अपनी जगह बिल्कुल सही है। ये अगर बेसिक फैसिलिटी मिल रही है तो वोटिंग करेंगे, अगर नहीं मिल रही है तो वोटिंग नहीं करेंगे फिर ये। तो ये थी हमारी जून के पहले महीने के Himachal Pradesh के करंट अफेयर की डिस्कशन, जिसकी पीडीएफ हमें मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम पे सर्च कीजिए HIMACHAL SUCCESS BOOK और वहाँ से आप इस सेशन की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक आप इन पे फॉलो कर सकते हैं। So thanks for watching video, do like, share and subscribe my channel.